नमस्कार दोस्तों, मैं शिवांश दुबे Learning Book पे आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, भारतीय भूगोल पर यह हम लोग का पंद्रहवां वीडियो है, जिसके अंतर्गत हम लोग भारतीय भूगोल पर आधारित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर कर रहे हैं जो विगत वर्ष परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो चलिए देर न करते हुए हम लोग अपने प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं और प्रश्न शुरू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप वीडियो पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद आप लोग सारे प्रश्नों को देखिए और आंसर करने का प्रयास करिए। सभी प्रश्नों में आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा या फिर आप वीडियो पॉज भी कर सकते हैं और फिर आप लोग अपना स्कोर शेयर करिए। और ये सारे प्रश्न कहीं ना कहीं बहुत महत्वपूर्ण है जो कि विगत वर्ष एग्जाम में पूछे गए हैं और रिपीट होते रहते हैं, अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए हैं। और क्वेश्चन के नीचे आपको दिख भी जाएगा, हिंट भी दे दिया जाएगा किस एग्जाम में पूछा गया है, कितनी बार पूछा गया है। तो आप लोग प्रश्नों को ध्यान से देखिए और पढ़िए और आंसर करने का प्रयास करिए। तो चलिए पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं। पहला प्रश्न है, गिरना परियोजना कहाँ स्थित है? एसएससी 2002 में पूछा गया प्रश्न। तो option A Andhra Pradesh, option B Maharashtra, option C Orissa, option D Chhattisgarh. आप लोग के पास पाँच सेकंड का समय है या फिर आप वीडियो पॉज कर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग का समय समाप्त होता है और सही आंसर आपकी स्क्रीन पर है और सही आंसर है बी महाराष्ट्र। गिरना परियोजना जो कि महाराष्ट्र में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हीराकुंड परियोजना किस नदी के जल प्रवाह को नियंत्रित करता है? Option A Krishna, option B Mahanadi, option C Tapi, option D Narmada. RRB CC 2003 में पूछा गया प्रश्न। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं महानदी, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। हीराकुंड परियोजना आपका महानदी पर स्थित है और ये किस राज्य में है ये हम लोग अगले प्रश्न में देखेंगे। दोस्तों उड़ीसा के संबलपुर जिले में ये हीराकुंड परियोजना स्थित है जो कि महानदी पर स्थित है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हीराकुंड परियोजना किस राज्य में है? अभी मैंने पिछले प्रश्न में बताया कि राज्य हम लोग अगले क्वेश्चन में डिस्क्लोज करेंगे। Option A Jharkhand, option B Chhattisgarh, option C Orissa, option D Madhya Pradesh. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं उड़ीसा, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। हीराकुंड परियोजना उड़ीसा राज्य में स्थित है और ये मह-, महानदी पर आधारित है ये परियोजना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
कर्नाटक में स्थित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। Option A Damodar, option B Bhakra, option C Tungabhadra, option D Kosi. तो इसमें से हमें पहचान करनी है कर्नाटक में कौन सी नदी घाटी परियोजना स्थित है। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए। सही आंसर आप लोग के सामने कुछ ही सेकंड में होगा। सही आंसर है ऑप्शन सी तुंगभद्रा। कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश की यह संयुक्त परियोजना है। जो ये तुंगभद्रा नदी परियोजना है, ये कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। तुंगभद्रा नदी पर बनाया गया है यह परियोजना, तुंगभद्रा नदी पर बनाया गया है जो कि कृष्णा की सहायक नदी है। तो कई बार एग्जाम में यह पूछ लेता है कि तुंगभद्रा किसकी सहायक नदी है, तो ये कृष्णा की सहायक नदी है। और ऑप्शन ये देखते हैं हम लोग दामोदर, यह दामोदर नदी घाटी परियोजना यह झारखंड और पश्चिम बंगाल की एक नदी घाटी परियोजना है। यह और दोस्तों एक क्वेश्चन और जो इस पे दामोदर नदी घाटी परियोजना पड़ती है, स्वतंत्र भारत की पहली नदी घाटी परियोजना थी और यह अमेरिका के टेनेसी नदी घाटी परियोजना पर आधारित है। पिछली वीडियो में हम लोगों ने इसको डिस्कस किया था और यह दामोदर नदी पर आधारित है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं भाखड़ा, तो यह पंजाब में सतलुज नदी पर आधारित है और ये जो राज्य हैं जिनकी ये संयुक्त परियोजनाएं हैं, इसमें तीन राज्य हैं, पहला राजस्थान, दूसरा पंजाब, तीसरा हरियाणा। और चौथा ऑप्शन देखते हैं कोसी, यह भारत तथा नेपाल की संयुक्त परियोजना है और ये जो कोसी नदी घाटी परियोजना है ये आपका नेपाल में ही भारत और ने, नेपाल के साझेदारी से बना हुआ है। तो आप लोग ध्यान से सुन लीजिए इस क्वेश्चन को, और अगर ना समझ आए तो फिर से एक बार आप लोग बैक जाके इस पूरे प्रश्न को डिटेल को समझने का प्रयास करिए। तो कर्नाटक में स्थित बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है तुंगभद्रा, जो कि तुंगभद्रा जो कि कृष्णा नदी की सहायक नदी है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? हिडकल नदी परियोजना किस हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? Option A Ghataprabha, option B Sutlej, option C Ravi, option D Betwa. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं घाट प्रभा, तो आप लोग बिल्कुल सही है। हिडकल परियोजना घाट प्रभा नदी पर आधारित है और यह किस राज्य में है ये भी महत्वपूर्ण है, तो जान लीजिए यह कर्नाटक के बेलग्राम में स्थित है यह परियोजना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। काकरापारा परियोजना किस नदी से संबंधित है? Option A Tapti, option B Narmada, option C Tungabhadra, option D Krishna. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं ताप्ती, तो आप लोग बिल्कुल सही है। काकरापारा परियोजना ताप्ती नदी से संबंधित है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना निर्मित है। ऑप्शन ए घाघरा नदी पर, ऑप्शन बी बेतवा नदी पर, ऑप्शन सी सोम नदी पर, ऑप्शन डी चंबल नदी पर। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी बेतवा नदी के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। रानी लक्ष्मीबाई नदी परियोजना बेतवा नदी पर आधारित है। दोस्तों यह यूपी के एक या यूपी का एक नहर है जो झांसी जिले में बेतवा नदी पर माता टीला स्थान पर निर्मित माता टीला बांध से गुरुसराय और मंदक नामक दो नहरें निकलती हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। टिहरी पन बिजली कॉम्प्लेक्स निम्नलिखित में से किस एक नदी पर अवस्थित है? Option A Alaknanda, option B Bhagirathi, option C Dhauli Ganga, option D Mandakini. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं भागीरथी तो आप लोग बिल्कुल सही है, B is the right answer. और यह उत्तराखंड के टिहरी जिले में स्थित है यह परियोजना। चलिए नए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ओंकारेश्वर परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक से संबंध है? Option A Chambal, option B Narmada, option C Tapi, option D Bhima. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी नर्मदा के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं और यह परियोजना दोस्तों मध्य प्रदेश में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तपोवन व विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? Option A Madhya Pradesh, option B Uttar Pradesh, option C Uttarakhand, option D Rajasthan. बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है तपोवन व विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ अवस्थित है। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं उत्तराखंड तो आप लोग बिल्कुल सही है। और यह किस नदी पर स्थित है ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कई बार, तो आप लोग ध्यान रखेंगे यह परियोजना धौली गंगा नदी पर आधारित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस एक नदी पर आधारित है? Option A Beas, option B Chenab, option C Ravi, option D Sutlej. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन बी चिनाब के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं और यह परियोजना आपका जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। दुलहस्ती पावर स्टेशन चिनाब नदी पर आधारित है और यह जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। कई बार राज्य भी पूछ लिया जाता है एग्जाम में। गंडक परियोजना किन दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है? ऑप्शन ए बिहार एवं उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी बिहार एवं पश्चिम बंगाल, ऑप्शन डी बिहार एवं मध्य प्रदेश। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं बिहार व उत्तर प्रदेश तो आप लोग बिल्कुल सही है। गंडक परियोजना उत्तर प्रदेश एवं बिहार की संयुक्त परियोजना है। और दोस्तों इस योजना की शुरुआत जो 1961 में की गई थी और बिहार तथा उत्तर प्रदेश के साथ साथ इसका लाभ नेपाल को भी मिलता है गंडक परियोजना का। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित नदी घाटी परियोजना में से किस एक का लाभ एक से अधिक राज्य को प्राप्त होता है? ऑप्शन ए चंबल घाटी परियोजना, ऑप्शन बी इडुक्की परियोजना, ऑप्शन सी शरावती परियोजना, ऑप्शन डी हीराकुंड परियोजना। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए चंबल घाटी परियोजना के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। और इन दो और इस जो चंबल घाटी परियोजना है इसका लाभ जो है मध्य प्रदेश व राजस्थान को मिलता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नागार्जुन सागर परियोजना जिस नदी पर स्थित है वह है? Option A Tapti, option B Kosi, option C Godavari, option D Krishna. तो दोस्तों नागार्जुन सागर परियोजना जो है आपका ऑप्शन डी कृष्णा नदी पर स्थित है और यह आंध्र प्रदेश में है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार एग्जाम में नागार्जुन सागर बाँध किस राज्य में है या किस नदी पर है ये काफ़ी बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, नागार्जुन सागर परियोजना जो कि कृष्णा नदी पर है और यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत पाक बगलिहार परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस एक पर स्थित है? ऑप्शन ए सतलज, option B Jhelum, option C Beas, option D Chenab. तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी चिनाब के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं और यह जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। यह परियोजना बगलिहार परियोजना आपका जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है और यह चिनाब नदी पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इडुक्की जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? Option A Kerala, option B Himachal Pradesh, option C Arunachal Pradesh, option D Jammu Kashmir. तो जैसा कि आपके भी दिमाग में इडुक्की आते ही केरल का नाम उभर के आ गया होगा, तो आप लोग बिल्कुल सही है। इडुक्की जल विद्युत परियोजना केरल केरल राज्य में स्थित है और यह इडुक्की नदी पर ही आधारित है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? ऑप्शन ए पर्वतीय वन, ऑप्शन बी उष्णार्द्र सदाबहार वन, ऑप्शन सी आर्द्र मानसूनी वन, ऑप्शन डी उष्णार्द्र पतझड़ वन। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी उस उष्णार्द्र पतझड़ वन के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है, D is the right answer. दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत के मध्य भागों में ये प्रमुखता से पाए जाते हैं वन। प्रायद्वीपीय भारत जो कि आपके मध्य भागों में, और इसमें मुख्य रूप से आपके लारेल, खेर, साल, बांस आदि के वृक्ष पाए जाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देश के 100 से 200 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले भाग में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? ऑप्शन ए उष्णार्द्र सदाबहार वन, ऑप्शन बी मैंग्रोव वन, ऑप्शन सी उष्णार्द्र पतझड़ वन, ऑप्शन डी मरुस्थलीय वन। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं उष्णार्द्र पतझड़ वन, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं, C is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
50 सेंटीमीटर से कम औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में समानता किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? ऑप्शन ए उष्णार्ध मानसूनी वन, ऑप्शन बी उष्णार्ध पतझड़ वन, ऑप्शन सी आर्द्र मानसूनी वन, ऑप्शन डी मरुस्थलीय वन। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं मरुस्थलीय वन, तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। और ये जो वन है इस प्रकार के आपके राजस्थान, पश्चिम बंगाल, माफ कीजिएगा पंजाब, हरियाणा तथा पश्चिमी उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। और यहाँ जो पाई जाने वाली वनस्पतियाँ हैं इनमें मुख्यतः झाड़ियाँ होती हैं जिनकी औसत ऊंचाई छः से नौ मीटर होती है। और इन झाड़ियों के जो जड़ें होती हैं काफ़ी मोटी होती हैं और ये भूमि में काफ़ी नीचे तक जाती हैं, जिससे ये भूमि जल का सेवन कर सके और अपने तनों में इसको स्टोर कर लेती हैं पानी को। और मुख्यतः जो इनके पत्तियां होती हैं कटीली व छोटी होती हैं, जिससे जल का वापसन, वापसन कम से कम हो सके। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्र में पाए जाने वन वाले वन को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए मैंग्रोव वन, ऑप्शन बी सोल वन, सोला वन, ऑप्शन सी मानसूनी वन, ऑप्शन डी पतझड़ वन। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा, अगर आप लोग ऑप्शन ए के साथ मैंग्रोव वन के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। मैंग्रोव वन दलदली अथवा ज्वार भाटा क्षेत्र में पाए जाते हैं। और जान लेते हैं वे पेड़ व पौधे होते हैं जो खारे पानी में तटीय क्षेत्र में पाए जाते हैं, जैसा कि आपके पश्चिम बंगाल में जो बंगाल की खाड़ी है, गंगा यम, गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टाई क्षेत्र जो है, और आपका गुजरात में, उड़ीसा में पाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में पाया जाता है? Option A Goa, option B Paschim Bengal, option C Andhra Pradesh, option D Orissa. तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जो विस्तार आपका मैंग्रोव वन का पाया जाता है वो आपका पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। जो गंगा ब्रह्मपुत्र की जो डेल्टाई क्षेत्र है उसमें सर्वाधिक विस्तार है। उसके बाद आपका गुजरात राज्य में है और उसके बाद आपका उड़ीसा राज्य में है। विश्व के लगभग सात प्रतिशत मैंग्रोव वनस्पति भारत में पाई जाती है। सर्वाधिक विस्तार इसका गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में पाया जाता है। पहले पे पश्चिम बंगाल, दूसरे पे गुजरात, तीसरे पे उड़ीसा है। आप लोग ध्यान रखिएगा इसका। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन ए असम की पहाड़ियों में, ऑप्शन बी शिवालिक की पहाड़ियों में, ऑप्शन सी नीलगिरी की पहाड़ियों में, ऑप्शन डी सतपुड़ा की पहाड़ियों में। दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी नीलगिरी की पहाड़ियों के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। भारत में चंदन की लकड़ी के सबसे अधिक वन नीलगिरी की पहाड़ियों में पाए जाते हैं और मुख्यतः जो है ये कर्नाटक के जंगलों में पाए जाते हैं। तो जंगल पूछेगा तो आप लोग नीलगिरी के साथ जाएंगे, अगर स्टेट वाइज पूछेगा तो आप लोग कर्नाटक के साथ जाएंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
साइलेंट वैली के चर्चित होने का कारण है ऑप्शन ए जनसंख्या विस्फोट, ऑप्शन बी परमाणु केंद्र की स्थापना, ऑप्शन सी अधिक जल संचयन, ऑप्शन डी जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन डी जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। D is the right answer. Kerala के पालक्कड़ जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है जो कि नीलगिरी पर्वत का ही हिस्सा है साइलेंट वैली। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फूलों की घाटी स्थित है ऑप्शन ए केरल में, ऑप्शन बी जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन सी उत्तराखंड में, ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश में। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन सी उत्तराखंड के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। फूलों की घाटी आपका उत्तराखंड राज्य में स्थित है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। शांत घाटी साइलेंट वैली अवस्थित है ऑप्शन ए केरल में, ऑप्शन बी कर्नाटक में, ऑप्शन सी उत्तराखंड में, ऑप्शन डी तमिलनाडु में। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन ए केरल के साथ जा रहे हैं तो आप लोग बिल्कुल सही है। शांत घाटी केरल राज्य में अवस्थित है। दोस्तों आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करिए, इससे हम लोग का मनोबल बढ़ता है और हम लोग आपके लिए नए-नए वीडियो और कंटेंट प्रोवाइड करा सकें। चलिए, थैंक यू वेरी मच.